हेलो दोस्तों, मेरा नाम है नरेंद्र और मैं आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं अपने चैनल अकाउंट Sure Solution में। एक जो नया नोटिफिकेशन आया है उसके बारे में डिस्कस करेंगे। नोटिफिकेशन नंबर है ninety two thousand twenty one for HSN code. यानी एक जो ये नोटिफिकेशन आया है इसमें आप लोगों को क्या करना है, जिनका टर्नओवर पाँच करोड़ से ज़्यादा का टर्नओवर है उनको एक अप्रैल दो हज़ार इक्कीस से जो आपके एचएसएन नंबर है वो आपके फोर डिजिट के, जो पहले आपने जो फोर डिजिट के कर रखे थे या टू डिजिट के आपने कर रखे थे, तो ये आपके जितने भी आइटम है, जितने भी आइटम है के अंदर एचएसएन नंबर है वो आपको एट डिजिट एंटर करना है, तभी आप आपका रिटर्न फाइल कर पाओगे। और आप जैसे अपना रिटर्न फाइल करोगे तो आपके कस्टमर्स को आईटीसी मिल पाएगा, नहीं तो आपको प्रॉब्लम आ सकती है। आज आपके लिए बताऊंगा कि Busy Software में आपके पास जितने भी आइटम है उनके एक एक करके आप डालोगे तो आपको बहुत ज़्यादा टाइम लगेगा। आपके एचएसएन नंबर जैसे फोर डिजिट के आपने कर रखे हैं, Busy Software में आप एक साथ बल्क अपडेशन करके एक साथ फोर डिजिट को एट डिजिट में बदल सकते हो। मैं अभी आपके लिए बताऊंगा Busy Software ओपन करके कि आपको किस तरीके से आपके फोर डिजिट को एट डिजिट में कन्वर्ट करना है। आपको वीडियो स्टार्टिंग से एंड तक ज़रूर देखनी है। जब तक आप स्टार्टिंग से एंड तक नहीं देखोगे तो आपको वीडियो समझ नहीं आएगा। आपको फर्स्ट मैंने जो बताया है, एक जो नोटिफिकेशन आया है इसमें ये बताया गया है कि आपका टर्नओवर अगर पाँच करोड़ से ज़्यादा का है तो आपको अप्रैल दो हज़ार इक्कीस जो नया ईयर जो आने वाला है इसमें आपके जो भी आइटम है जिनके एचएसएन नंबर जो है एट डिजिट के होना कंपलसरी है, तभी आपका रिटर्न फाइल होगा, अन्यथा आपका जीएसटी आर वन का जैसे रिटर्न फाइल करोगे तो उसमें आपका कुछ एरर आ जाएगा। और आप जिन पार्टियों के साथ बिजनेस कर रहे हो, जिनके लिए आप माल बेच रहे हो, उनको भी आईटीसी लेने में प्रॉब्लम आ जाएगी। आपका सही तरीके से रिटर्न फाइल नहीं होता है तो उनको आईटीसी नहीं मिलेगा। इस वजह से आपको ध्यान देना है कि आपके जो भी फोर डिजिट के हैं वो आपको एट डिजिट में कन्वर्ट करने हैं। कैसे कन्वर्ट करने हैं ये मैं आपके लिए बता देता हूँ। अगर आपको ये वीडियो पसंद आता है तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और वीडियो को ज़रूर लाइक करें। तो मैं आपके लिए बताऊंगा कि आप कैसे बल्क अपडेशन कर सकते हो। ले चलता हूं मैं अपने Busy Software के अंदर।
आपको मैंने बताया कि आपके जितने भी आइटम हैं, आइटम आपके 1000 हो सकते हैं, 2000 हो सकते हैं, नंबर ऑफ क्वांटिटी कितनी भी हो सकती है। आपके पास अगर आइटम कम है यानी 200 है या 300 है तो भी आपको यही सिस्टम अपनाना पड़ेगा। अगर आपके पास 5-10 आइटम है तो आप पर्सनली एक एक आइटम को मॉडिफाई करके वहाँ से आप कर सकते हो। लेकिन जैसे आइटम आपके पास ज़्यादा है तो कैसे कर सकते हो, ये तरीका आपको समझना है और अच्छी तरह से उसको यूज करके आपके Busy Software के अंदर जो भी HSN 4 digit के हैं आपको 8 डिजिट में कन्वर्ट करना है। कैसे करना है आप स्टेप बाय स्टेप समझ लीजिए।
आपको अपना Busy Software ओपन करना है। इसके बाद पहले तो आपको ये चेक करना है कि आपके जो एच एस एन नंबर है, कौन-कौन से एच एस एन नंबर है जो 8 डिजिट में आपने लिख रखे हैं या 8 डिजिट में आपने एंटर कर रखे हैं, और कौन से एच एस एन नंबर है जो आपने 4 डिजिट में एंटर कर रखे हैं। आप चेंज तभी तो कर पाओगे जब आपको पता चलेगा कि कौन सा एच एस एन है जो आपने कम लिख रखा है। ऐसा तो आप चेक नहीं कर सकते कि जैसे आप बिल बना बना के देखोगे या फिर एक एक आइटम के अंदर जाके आप चेक करोगे कि आपका जो एच एस एन नंबर है इस आइटम के अंदर 4 डिजिट में है, इस आइटम के अंदर 8 डिजिट में है। तो कैसे आपको चेक करना है, किस तरीके से आपको चेक करना है, ये मैं आपके लिए बता देता हूँ कि आपको डिस्प्ले पे एंटर करना है। इसके बाद आपको स्टॉक स्टेटस पे आपको क्लिक करना है। इसके बाद आपके सामने एक ऑप्शन नजर आ रहा है stock status HSN code wise. जैसे आप इस पे क्लिक करोगे तो आप ऑल आइटम सेलेक्ट कर लीजिए। मैंने ऑल आइटम सेलेक्ट कर लिए हैं। इसके बाद मैंने कर दिया एंटर। एंटर आप जैसे ही करोगे आपके पास नंबर ऑफ क्वांटिटी आइटम कितने भी हो, लेकिन आपके पास जो टोटल एच एस एन नंबर है, यानी आपके पास एच एस एन की जो कैटेगरी है, ग्यारह तरह के एच एस एन आपके पास हैं, जिसमें दो एच एस एन नंबर है जो 8 डिजिट में कंप्लीट लिखे हुए हैं और जो बाकी के एच एस एन है जो 4 डिजिट में आपके पास लिखे हुए हैं। तो आपको कैसे चेंज करना है, पहले तो आपको ये स्टेप फॉलो करके इस तरीके से आपको चेक कर लेना है कि आपके पास एच एस एन की जो वेराइटी है, कितने तरह के आपके पास एच एस एन नंबर है और कौन-कौन से एच एस एन है जो 4 डिजिट में लिखे हुए हैं, उनको आपको 8 डिजिट में कन्वर्ट करना है। तो आप इसको पहले तो आप कॉपी करके, आप इसको कॉपी कैसे करोगे, शिफ्ट, शिफ्ट के साथ जैसे डाउन एरो प्रेस करोगे तो आपका जो मटेरियल है यानी जो आपकी सीट है यहाँ से कॉपी हो जाएगी। कंट्रोल सी आपको करना है, आपको यहाँ पे एक्सेल खोलना है और एक्सेल खोल के यहाँ पे पेस्ट कर देना है। आपको इस तरीके से पेस्ट कर देना है। अब आपको चेक करना है कि 1704 जो एच एस एन है, आपके पास 8 तरह के एचएसएन हैं टोटल जो है आपके जो टोटल एचएसएन है इस तरीके से लिखे हुए हैं 1704, ये पूरा कंप्लीट 8 डिजिट का है, इसमें आपको कोई भी चेंज नहीं करना है। जैसे 1902 एचएसएन नंबर है, आपके पास ज़्यादा एचएसएन नंबर हो सकते हैं, तो आपको सिंपल तरीका यही है, मैं आपके लिए बता रहा हूँ कि सिंपल तरीका यही है। 1902 एचएसएन है, इस 1902 के अंदर आपके आइटम 500 हो सकते हैं, 200 हो सकते हैं, 300 हो सकते हैं। तो आपके जो भी जिस आइटम के अंदर, यानी जो ऐसा भी आपका आइटम है उसके अंदर 1902 एचएसएन होगा, तो उसको आप एक साथ चेंज कर सकते हो बल्क अपडेशन के थ्रू। वो कैसे चेंज कर पाओगे, सपोज करो कि आपका 1902 और यहाँ मैं 40 एंटर कर देता हूँ कि आपका HSN code 1902 और 40 HSN code है, ठीक है। तो आपको कैसे करना है, पहले तो 1902 सेलेक्ट करना, पहले तो आपको यहाँ पे देखना है कि कौन सा एचएसएन पूरा नहीं है, यानी 1902 है मेरे पास एचएसएन जो 4 डिजिट में है, मुझे 8 डिजिट में कन्वर्ट करना है। तो आपको वापस से Busy Software में आ जाना है और यहाँ से आपको एडमिनिस्ट्रेशन पे क्लिक करना है, बल्क अपडेशन पे आपको क्लिक करना है। इसके बाद एक जो ऑप्शन आ रहा है आपके सामने, update item tax category HSN code, इस पे आपको एंटर करना है। जैसे आप एंटर करोगे तो इसमें आपको HSN code सेलेक्ट करना है। यहाँ आप ग्रुप सेलेक्ट करना है, आप कौन से ग्रुप का HSN code चेंज करना चाह रहे हो। आप कोई सा भी ग्रुप, आपका जो भी ग्रुप आपने बना रखा है वो वाला ग्रुप आपको सेलेक्ट करना है। जैसे मैंने जनरल ग्रुप बना रखा है, उसी में मेरे जो भी प्रोडक्ट हैं सारे उसी में हैं। मेरे पास जितने भी प्रोडक्ट हैं सारे जनरल ग्रुप में मैंने आइटम क्रिएट कर रखा है, तो मुझे जनरल ग्रुप सेलेक्ट करके ओके कर देना है। यहाँ पे आपको बाई करना है। इसके बाद जो भी आपका पुराना एचएसएन नंबर है, यानी मेरे पास 1902 जो एचएसएन नंबर लिखा हुआ है, मेरे को यहाँ पे 1902 एंटर करना है। अब 1902 चेंज होके न्यू HSN code में चेंज हो जाएगा। जैसे मैंने 1902 और इसका जो एचएसएन है मैं 40 एंटर कर देता हूँ, यानी आपका जो भी सही एचएसएन हो, न्यू एचएसएन नंबर जो 4 डिजिट बाकी के जो आपने एंटर नहीं कर रखे हैं वो आपको एंटर करने हैं। इसके बाद यहाँ पे आपको सेव पे आपको क्लिक कर देना है।
यानी आपने एक जो एच एस एन है 1902 वाला वो आपने चेंज कर दिया है। जैसे 1704 है, यहाँ पे आपको वापस से सेलेक्ट करना है 1704 और इसमें 1704 और इसके 40 में सेलेक्ट कर देता हूँ। मैं केवल एग्जाम्पल के लिए बता रहा हूँ आपको। आपको जो भी आपका ओरिजिनल जो पीछे के जो चार डिजिट बाकी है वो आपको एंटर करने हैं। टोटल एट डिजिट आपको यहाँ पे एंटर करना है। पहले जो आपने फोर डिजिट एंटर कर रखे थे और दूसरे जो आपने बाकी जो चार डिजिट थे वो बाकी थे वो आपको यहाँ पे पीछे एंटर करना है। इसके बाद इसको कर देता हूँ मैं सेव। जिसमें भी 1704 एच एस एन नंबर होगा वो 1704 और 40 में कन्वर्ट हो जाएगा। इसको कर देता हूं मैं यस। इसके बाद नेक्स्ट जो HSN Code है 1902, यहाँ पे मुझे एचएसएन पे क्लिक करना है। यहाँ पे मुझे जनरल ग्रुप वापस से सेलेक्ट करना है, वाई करना है, 1902, 1902 या 1902 और 40 मैंने, इसके बाद यस। इसके बाद मैंने दूसरा एचएसएन सेलेक्ट कर लिया, 1905 मैंने सेलेक्ट कर लिया था। इसके बाद 2106 HSN Code है, यहाँ पे 2106 आपको HSN Code लिखना है और 2106 और 40 मैंने सेलेक्ट कर लिया है। आपको जो भी आपका सही एचएसएन नंबर है वो आपको एंटर करना है। मैं केवल एग्जांपल के लिए आपके लिए बता रहा हूं कि आपको यहाँ पे पुराने जो HSN Code है वो एंटर करना है। इसके बाद न्यू एचएसएन जो कन्वर्ट होगा वो आपका 40 एंटर हो जाएगा और आपका जो 8 डिजिट में कन्वर्ट हो जाएगा। इसके बाद इसको कर देना है आपको सेव। नेक्स्ट जो एचएसएन है बत्तीस सौ दो, बत्तीस सौ दो आपको यहाँ पे एंटर करना है, बत्तीस सौ दो और फोर जीरो मैंने एंटर किया। इसके बाद इसको कर देना है सेव। इस तरीके से एक एक करके आपके जितने भी एचएसएन है, यानी आपके पास आइटम कितने भी हो सकते हैं, लेकिन एचएसएन की जो कैटेगरी है, आपके पास एचएसएन की जो कैटेगरी है वो आपके पास कम रहेगी। यानी आपके पास 10 एचएसएन हो सकते हैं, टोटल 15 एचएसएन हो सकते हैं। तो आपको सिंगल सिंगल करके इस तरीके से आपको अपडेट करना है। जैसे मेरा जो नेक्स्ट है बत्तीस सौ दो, बत्तीस सौ दो मैंने कन्वर्ट कर दिया है। नेक्स्ट एचएसएन है चौंतीस सौ वन, चौंतीस सौ वन, यानी मैंने 4 डिजिट इसका एंटर कर दिया है, इसको कर दिया मैंने अपडेट।
इस तरीके से आपको सिंगल एक एक एच एस एन सेलेक्ट करके यहाँ पे आपको एंटर करना है। इसके बाद मैं आपके लिए रिपोर्ट बता देता हूँ कि आपकी जो रिपोर्ट है, HSN code वाली जो रिपोर्ट है वो वापस से चेक करके बता देता हूँ कि आपको यहाँ पे HSN code report check करनी है। जो भी मेरे पास एच एस एन नंबर थे, यानी 1905 मेरे पास एच एस एन नंबर बच रहा है, जो कि जैसे ही मैं इसको कन्वर्ट करूंगा तो आपके एच एस एन 4 डिजिट में कन्वर्ट हो जाएंगे और जैसे 1/4/2021 से आपके बिल इनवॉइस बनेंगे वो आपको 8 डिजिट में ही आपको बिल बनाना है और जीएसटी रिटर्न जो आपका फाइल होगा जीएसटी आर वन वो भी आपका 8 डिजिट में ही फाइल होगा। अगर आप 8 डिजिट नहीं एंटर करते हो, अगर आपका 5 करोड़ से ऊपर का टर्नओवर है, अगर आप 8 डिजिट में आप एच एस एन एंटर नहीं करते हो तो आपके प्रॉब्लम आ सकती है। इस तरीके से आपको आपके 4 डिजिट के जो भी एच एस एन है एक एक करके आपको 8 डिजिट में कन्वर्ट करने हैं। इस वीडियो से रिलेटेड आपकी कोई क्यूरी है, कोई डाउट है तो आप मुझे कमेंट करके पूछ सकते हो। आई होप आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आया हो तो लाइक और शेयर जरूर करें। वीडियो देखने के लिए दिल से धन्यवाद। Thank you.